यह सब्द आप एक बार आपको चताब नहीं दिया हैं, यह दूसरी बार है, तीसरी बार तीसरी बार अस्तिती उत्पन नो हो आप मानने सबस्गन आगर जो अपनी मरजादा का सीमा लागेंगे तो सबन की सानभूती किसी भी रूप में आपके साथ नहीं रहेगा हमारे नए सदस से बहतर वातावरन आपसे सिखते हैं और इसकी मापालन करना सब की जिम्यवारी है सिद कालिन सत्र का आज दूसरा दिन सदन के अंदर की तस्वीर हों आपको दिखा रहे हैं राजद विधायक भाई बेंद्र सिख्चा मंत्री के जवाबों से संतुष्ट नहीं थे उस वीच वो सवाल पे सवाल कर रहे थे विधान सबाद एक्षिन ने उन्हें रोक दिया और कहा कि आप वरिष्ट है इसका मतलब यह नहीं क्या बेहतर जानते हैं नए सदस्य भी बहुत अच्छे से सदन को में अपनी उपस्तिती दर्ज कराते हैं पुड़े व्यान को सुने कि सरीके से भाई वेंद्र को फटकार लगी है सदन के अंदर में पो करकर के नियम के हिसाब से चलने के लिए बाद हो जाएंगे आप बरिष्ट नहीं आप बरिष्ट लोगे मांने मंत्री जेकनर्ट आप मानने सदस्गन अगर जो अपनी मरजादा का सीमा लागेंगे तो सबन की सानभूती किसी भी रूप में आपके साथ नहीं रहेगा और ये कोई जरूरी नहीं है कि हम बरिष्ट हैं तो हमें पुर्न ग्यान है हमारे नए सदस से बहतर वातावरन आप से सिखते हैं और इसकी मापालन करना सब की जिम्मेबारी है और अगर जो इसमें आप सहयोग नहीं करेंगे तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा आप कुछ भी बोल दे हैं ये नहीं आप दो तीन सर्द हैं अब आपको आवास नहीं है कि मैं बैठे बैठे या खड़े हो कि क्या बोल रहे हैं आपका प्रस्ण का दो पूरक आपका जवाब अब जाई आप उस प्रस्ण की जवाब उन्होंने दिया वो सारे भी सा है प्रस्ण के लिए तो मैं देखे एक एक सवाल पर बारे बारे पूरक का हम अबसर दे रहे हैं नहीं ठीक है थोड़ा सा संजम रखी है नहीं यह यह सब्द आप यह एक बार आपको चताब नहीं दिया है यह दूसरी बार है तीसरी बार तीसरी बार अस्तिती उत्पन नहों और मूल प्रस्ण तो नियोजन प्रक्रिक